अब हम एग्जाम्पल नंबर 2.10 देखते हैं। हमें स्टेटमेंट में क्या है गिवन है, two resistors of resistance R one is equal to hundred plus minus three ohm and R two is equal to two hundred plus minus four ohms are connected. First option A में हमें क्या दिया, in series, and B option में in parallel. Find the equivalent resistance of first part का सीरीज कॉम्बिनेशन का एंड सेकंड पार्ट में हमें parallel combination. Use for A the relation R is equal to R one plus R two and for B use relation one upon R dash is equal to one upon R plus one upon R two and delta R dash over R dash square is equal to delta R one over R one square plus delta R two over R two square. So अब जो मेरा सीरीज कॉम्बिनेशन है उसमें तो सिंपली फाइंड कर दूं, हमने फाइंड कर लेना है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस को बाय यूजिंग ओनली एडिशन, ठीक है। बट बी पार्ट में देखिए उसने क्या कहा गया है कि मैं दो इक्वेशंस यूज करूंगा। यहाँ पे जो फर्स्ट वन इक्वेशन है this one, यहाँ से मेरी ऑब्जर्व्ड वैल्यू निकलेगी और यहाँ से मेरे पास एरर आ रही वैल्यू निकलेगी। फिर इन दोनों के कॉम्बिनेशन के साथ मैं इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालूंगा, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं, पहले ए पार्ट देख लेते हैं, सॉल्यूशन, ठीक है। So A part, when, uh, uh, resistors are in series, so हम कहेंगे equivalent resistance in series combination या ऑफ सीरीज कॉम्बिनेशन, ठीक है। सो मेरे पास R one plus R two given है, so R one is equal to hundred plus minus three ohm and R two की वैल्यू two hundred plus minus four ohms. So units तो सेम है। अब हम यहाँ पे सिंपली बाय यूजिंग इक्वेशन जो हमने से गिवन है, so R is equal to R one plus R two को यूज कर लेंगे। So hundred plus minus three plus two hundred plus minus four, ठीक है जी, ओम।
सो, हमें रूल मालूम है कि चाहे हम सब्ट्रैक्ट करें और ऐड करें। सो, जो मेरे एब्सोल्यूट एरर है, देखिए इस इक्वेशन में ये मेरी होगी ऑब्जर्व्ड वैल्यू, इसे मैं लिख देता हूं ऑब्जर्व्ड वैल्यू, आप कह सकते हैं वन क्योंकि आर वन के इसमें यहां पे मेरी टू हंड्रेड होगी observed value, observed value two. So these are my three and four. ये क्या मेरे पास absolute resistance of resistance one and resistance two respectively, ठीक है। सो सिंप्लीफाई करके मेरे पास क्या आंसर आ रहा है, तो यहाँ पे प्लस ही है, two hundred plus hundred three hundred. So plus minus हमें मालूम है जो भी मेरे एब्सोल्यूट एरर्स हैं इक्वेशंस में वो हमेशा ही ऐड होंगे, चाहे हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं चाहे हम एडिशन कर रहे हैं। So three plus four seven ohm, ठीक है। This is our required answer in A part. So अब इसका बी पार्ट देखते हैं। अब हमें बी पार्ट में क्या फाइंड करना है, equivalent resistance in parallel combination, ठीक है। सो उसने हमें यहाँ पे दो इक्वेशंस दी थी। फर्स्ट वन मेरे पास जो उसने इक्वेशन दी है उसमें क्या है, वन बाय are dash, ठीक है। आर डैश रिप्रेजेंट कर रहा है observed value in parallel combination को, इस बात को आप ध्यान में रखिए। One by R one plus one by R two and second equation उसने हमें दी थी डेल्टा आर डैश, मतलब absolute error in R dash, equivalent resistance में absolute error over R dash square is equal to delta R one by R two square plus delta R two, sorry यहाँ पे आर वन के नीचे आर वन आएगा, R one square, so R two square, ठीक है। ये हमें गिवन है, हमने बस यहाँ पे वैल्यूज पुट करके इसको सॉल्व करना है। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं ऑब्जर्व्ड वैल्यूज को लूंगा, क्योंकि यहाँ पे आप ध्यान रखिए, जैसे मैंने पहले देखा था कि ऑब्जर्व्ड वैल्यू क्या होती है, आर डैश, हमें ऑब्जर्व्ड वैल्यू लेनी है आर वन की एंड are to की। So observed values of R one and R two हमें मालूम है क्या है, तो पहले इसे मैं सिंप्लीफाई कर लूँ, है ना, इक्वेशन वन को। So one by R one on left hand right hand side हमें एलसीएम सॉल्व करना है। तो एलसीएम कैसे सॉल्व होता है? इस इक्वेशन को मैं ऊपर इससे मल्टीप्लाई कर दूँगा, are to को इससे मल्टीप्लाई कर दूँगा और R1 और R2 को आपस में भी मल्टीप्लाई कर दूँगा। सो, मेरे पास क्या आ गया? R two plus R one, ठीक है, न्यूमिनेटर में डिनोमिनेटर में R one into R two. So अब यही इक्वेशन मेरी कन्वर्ट हो जाएगी, आर डैश रेसिप्रोक कर दूँगा दोनों साइड, लेफ्ट और right, R one into R two. अब आर वन भी प्लस में है, are to भी प्लस में है, so I write R one plus R two, ठीक है। अब हम ऑब्जर्व वैल्यू में से आर वन और are to की वैल्यू पुट कर देंगे। सो इक्वेशन में मेरी आर वन की वैल्यू क्या थी? हंड्रेड ऑब्जर्व वैल्यू, ठीक है, यहाँ पे मैं सिर्फ ऑब्जर्व वैल्यू की बात कर रहा हूँ, इंटू are to की value two hundred upon hundred plus two hundred, ठीक है, R dash. So R dash is equal to hundred into two hundred upon three hundred. So zero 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 zero. So मेरे पास क्या बचा? टू हंड्रेड बाय थ्री। अब जब मैं इसे सिंप्लीफाई कर रहा हूँ तो मेरे पास आर डैश की वैल्यू आ रही है sixty six point six six six. तो इसे मैं लिख सकता हूँ अप्रॉक्सीमेटली sixty six point six seven ohm, ठीक है। सो then अब हमारा सेकंड पार्ट, तो अब यहाँ पे देखिए ये सिर्फ मेरे पास ऑब्जर्व्ड वैल्यू आई है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ observed value. Equivalent resistance find करने के लिए मुझे ऑब्जर्व्ड वैल्यू चाहिए और एब्सोल्यूट एरर की भी वैल्यू चाहिए, तो वो इस इक्वेशन से निकलेगी। सो स्टार्ट करते हैं। अब इसे मैं सिंप्लीफाई कर देता हूँ, मैं आर डैश टू को मैं राइट हैंड साइड मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो मेरी गिवन इक्वेशन क्या हो जाएगी? Delta R dash absolute error in equivalent resistance, so it become R dash square delta R one by R one square plus R dash square delta R two by R two square, ठीक है। सो अब इसे हम रीराइट करके भी लिख सकते हैं, ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, मैं एक साथ ले जाऊँ और दोनों का स्क्वायर है तो मैं स्क्वायर होल में भी लिख सकता हूँ, R dash upon R one whole square into delta R one plus R dash upon R two whole square into delta R two. So हमें गिवन स्टेटमेंट में वैल्यूज गिवन है कि एब्सोल्यूट एरर इन R1 कितना था, एब्सोल्यूट एरर R2 कितना है। सो, हमने यहाँ पे फाइंड कर लिया अपना आर डैश इक्विवेलेंट में पैरेलल कॉम्बिनेशन में कितना है। सो, अब हम जस्ट वैल्यूज को ही सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। So delta R dash is equal to R dash की वैल्यू मेरे पास कितनी आई है 66.67। सो R1 observed value मेरे पास क्या थी इन resistance R1 में 100 का whole square into R one dash. R one dash कितना था मेरे पास, और सॉरी डेल्टा R1 कितना था 3, absolute error 3। So plus same here 66.67 upon R2 कितना था 200 का whole square into 4, absolute error in reading R2 में कितना था 4। सो ये भी ओम में होगा। अब इसे सिंप्लीफाई करके देख लेते हैं। So delta R dash is equal to मेरे पास कितना आ जाएगा 0 पॉइंट, अगर इसे मैं 100 से डिवाइड करूँ 6667 स्क्वायर इंटू 3 प्लस यहाँ पे मेरे पास कितना आ जाएगा 0.334 राउंड ऑफ में हमने यहाँ पे कर लिया का स्क्वायर इंटू 4 ओम। ठीक है, अब delta R dash is equal to, अब जब इसे मैं स्क्वायर खोलेंगे तो मेरे पास कितना आ जाएगा, स्क्वायर सॉल्व करेंगे 0.445 राउंड ऑफ करके लिख लिया into 3 plus 0.112 into 4 delta R dash is equal to, अब अगर इस, इस क्वांटिटी को मैं 3 से मल्टीप्लाई करूं तो मेरे पास क्या आता है 1.335 प्लस 0.448 और इसे सम अप करने पे मेरे पास आ रहा है 1.335, 0.448 को जब मैंने प्लस किया तो मेरे पास आया 1.783 ओम। सो मैं राउंड ऑफ करके लिख सकता हूँ delta R dash absolute error, ठीक है जी, in equivalent is equal to 1.8 ohm. ठीक है, so this is my delta R. यहाँ पे मेरे पास आर डैश आ गया था, यहाँ पे मेरे पास डेल्टा आर डैश आ गया। सो हमें मालूम है कि मेरा equivalent resistance ठीक है, सम ऑफ ऑब्जर्व्ड वैल्यू और absolute error, sum of observed value and absolute error का सम। सो मैं क्या कह सकता हूँ, आर डैश, ठीक है जी, is equal to sixty six point six seven plus minus one point eight ohm. That's our answer.